पिश्कार दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने बालें आज के मीन रासी फल के बारे में कि आज का दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी अप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल में नहीं हैं तो चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को भी दमाएं जिससे आप तक समय समय पर इसी प्रकार की मेहत्मूर वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी रासी वालों का आज क दोस्तों आज का दिन आपके व्यापार की दरश्टी से उत्तम रहेगा आज कोई बहारी और बड़ी डील फाइनल हो सकती है जिसका आपको लंबे समय से इंतजार था और साथी ननिहाल पक्च से प्रेम और इसने मिलने की पूर्ण संभावना पाई जाती है और साथी अना पक्च से सुब समाचार सुनने को भी मिल सकता है और किसी से मत्मेद की संभावना भी फिरबल हो रही है जिया दोस्तों साथी यदि आपको कोई सारीर के रोग परिसान कर रहा है तो उसका जल्द निदान कर लें अन्यता कष्ट में व्रद्धी संभाव है और आज समाजिक खाने पीने की चीजों से परिज रखें इसके साथ ही आज आपको अपने परिश्रम का पूरा प्रतिफल भी प्राप्त होगा जिससे आपका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तों आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहने वाला है दोस्तों आपकी अगर भी आप चिंतित रह सकते हैं विरोधी आपको नुक्सान पहुचाने की कोशिस करेंगे दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका व्यवसाय कैसा रहेगा आज रुका हुआ फसावा धन आपको प्राप्त होने के योग बन रहे हैं लेकिन इसके लिए आपको लगातार प्रियासरत रहना पड़ेगा कारोबार में आज सपलता की योग रहेंगे आर्थिक नजर ये से आज का दिन आपके लिए कुछ अनुकुल रहेगा लकडी का कारोबार करने वाले व्यापारियों की बिक्री में जाफा होगा व्यापारियों की बिक्री बढ़ेगी जिससे म मुनाफा भी होगा युवाव और विद्यारतियों के लिए दिन सामन्ने रहेगा दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपका घर परिवार कैसे रहेगा अपने पिता की बातों का संबान करें आपकी राय एहम हैं सबी पक्षों पर सोच विचार करी अपनी बात रखें घर परिव प्रगों और बच्चों के स्वास्त का ध्यान रखें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लैप कैसे रहेगी दोस्तों प्रेमी प्रेमी काउ के लिए ये दिन काफी सैयम बरतने कें नहीं तो समाज में ऐसे रिष्टों से बदनामी भी हो सकती है दाम पते जीवन काफी खुशिया रहेंगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसे रहेगा दोस्तों इस तोरण हाई ब्लेड प्रेसर या हाई बीपी की मरीजों को कुछ समझ्षाएं उत्पन हो सकती हैं यह समझ्षा मोसम जनिक भी हो सकती हैं अपने स्वास्त का ध्यान और नियमित योग करें प्राणायम करें और अधिक स्वास्ता